साइंच टीवी में आपका स्वागत है आईए नज़र डालते हैं आज की खास कर रोकर अपना दूद बेच कर लाखों कमा रही है महिला पुर्षों में भारी मांग विविद्था से भरी हुई है यह दुनिया यहां तरह तरह के मौसम और लोग पाए जाते हैं जब लोग तरह तरह के हैं तो काम भी तरह तरह के होते हैं जिनके बारे में आम आदमी सपने में भी नहीं सोच सकता अलग-अलग चीजों की वज़ा से जानी जाती इस दुनिया में कुछ चीजें तो समानने होती हैं मगर कुछ हैरान कर देती हैं ऐसी ही एक कहानी साइप्रस की रहने वाली राफाईला लामप्रो की है मां का दूद बच्चों के लिए अमरिक के समान माना गया है लेकिन एक मां ऐसी भी है जो अपना दूद बेचकर लाखों रुपे कमा रही है साइप्रस की रहने वाली राफाईला अपना दूद बेचकर लाखों रुपे कमा रही है दो बच्चों की माँ राफाईला लाम प्रोव के दूद की बाडी बिल्डिंग करने वाले पुर्षों के बीच भारी मांग है राफाईला लाम प्रोव ने कुछ महीने पहले एक पच्चे को जनम दिया था लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास हुआ कि उनके शरीर में दूद जरूरत से ज़्यदा मात्रा में बन रहा है जिसका उसके लिए कोई इस्तेमाल नहीं है इस दूद को बेचकर अब वैक कमाई करती है 24 साल की राफाईला दो बच्चों की माँ है पहले वै अपने दूद को ऐसी महिलाओं को दान करती थी जो अपने बच्चों को स्तन पान कराने में असमर्थ थी फिर कुछ पुर्षों ने राफाईला से संपर्क किया और उन्हें ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई करने की बात कही राफाईला ने डिमांड को देखते हुए आनलाइन ब्रेस्ट मिल्क बेचना शुरू कर दिया राफाईला अपने दूद को एक यूरो प्रती आउंस की कीमत पर बेचती है राफाईला का दूद खरीजने वाले बाडी बिल्डरों का मानना है कि यह दूद मास्मेशियों के लिए काफी फाइदे मंद होता है राफाईला के अनुसार जब उसे पता चला कि मां के दूद का एक बहुत बड़ा बाजार है तो उसने दिन में दो लिटर दूद बिक्री करने का फैसला कर लिया राफाईला लाउंपरो अब तक करीब पांसो लिटर दूद बेच चुकी है जिस से उन्होंने चार हजार पांसो पाउंड यानी चार लाख रुपे से जएदा कमा लिये है लाउंपरो अपना दूद आनलाइन बेचती है इसे लेकर राफाईला ने फेस्बुक ग्रुप भी बनाया है और लोगों को उसके जरिये संपर्क करती है राफाईला लाउंपरो अपने पती एलेक्स और दो बच्चों के साथ रहती है सांच टीवी की खास रिपोर्ट यदि आपको यह खबर पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें सांच टीवी और घंटी के निशान को जरूर तबाएं लाइव खबरों के लिए आप www.sanch.tv पर भी जा सकते हैं सांच टीवी सबसे आगे सबसे पहले बने रही है हमारे साथ पलपल की खबरों के लिए